वीडियो के शुरू करने से पहले एक चीज़ बता रहा हूँ, अगर आप खाना खा रहे हो तो अभी के लिए ये वीडियो स्किप कर देना या फिर कुछ खाने की चीज़ हाथ में हो तो। काश ऐसा कोई disclaimer बिग बॉस अपने एपिसोड शुरू होने से पहले डाल देता वॉइस में, नॉट इन रिटर्न, वॉइस में, खुद की आवाज़ में बोल करके, क्योंकि श्रुतिका एक ऐसी लड़की है जो पता नहीं उसकी पॉटी की जो पूरी रामायण है वो खत्म ही नहीं होती। अब जो है वो बंदी दिग्विजय के साथ में बैठ करके बोलती है जो तुम खाते हो तुम्हारे पिछवाड़े से वही निकलता है, जैसे आज तुमने फिश खाया तो तुम्हारे पिछवाड़े से फिश फिंगर निकलेगा। और उस पर दिग्विजय इतना सीरियस होकर डिस्कस भी कर रहा है, मतलब बिग बॉस के पास में कंटेंट खत्म हो चुका, अब टट्टी पे बातें करेंगी। और ये चीज जो है ये सेंसर भी नहीं करेंगे कि उड़ा दे, जिनको जिनको इतना डिटेल में जाकर के देखना है वो 24 आवर्स में बैठ करके देख सकते हैं ना लाइव पे, लेकिन नहीं, ये एपिसोड का हिस्सा है, ये शुरू हो रहा है। जस्ट इमेजिन रात के 10 बजे आप बैठ करके जब देख रहे हो बिग बॉस खाना खाते खाते, उस वक्त में ये मैडम पूरा लगभग 3 मिनट तक यही बोलती है टट्टी के ऊपर। टट्टी का कलर क्या होता है, टट्टी सॉलिड होता है, पतला होता है, कैसा होता है, कम से कम 100 गाली दिए होंगे मैंने बिग बॉस को। एक चीज बताना चाह रहा हूँ, आजकल मैं रेडिट में जो है बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहा हूँ और रेडिट में जाकर के मैंने एक चीज नोटिस किया है कि दुनिया में भिन्न भिन्न प्रकार के लोग होते हैं, लेकिन यहाँ के लोग जो है कुछ अलग ही दुनिया से होते हैं, मतलब एलियन टाइप। यहाँ पे लोग अविनाश को ट्रोल कर रहे हैं, यहाँ पे लोग rajat dalal को सपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ पे लोग विवियन डिसेना को जोकर बोल रहे हैं, यहाँ पे लोग करण मौसी को जो है मास्टरमाइंड बोल रहे हैं। मतलब जितनी रिवर्स वाली चीज है ना वो सारी चीज बोल रहे हैं। देखो मैं मानता हूं कि जो लोग बिग बॉस नहीं देखने का दावा करते और कहते हैं कि thank God मैं इस बवासीर से दूर हूं, मैं तो देखता नहीं हूं, पर इनको सारे अपडेट पता होते हैं, भले से वो प्रोमो से हो। जब आपको नहीं पसंद है मत देखो ना यार, लेकिन इनका जो कूल बनने का अंदाज होता है, पता नहीं यार ये कौन लोग है, कहां से है, इससे पहले तो मैंने देखा भी नहीं था। ऑनेस्टली बता रहा हूं मैंने भी नहीं देखा है और ना ही मैं देखना चाहता हूँ ना मैं जानना चाहता हूँ। बस एक शो में एज अ कंटेस्टेंट आते हैं और बस वहां पे मैं कलेश देखने के लिए बैठा रहता हूँ। माँ कसम कलेश, मैं इतना वेल्ला हूं ना भाई कि बाजू में कलेश हो रहा होता है ना, मैं सिस्टम छोड़ करके दौड़ के जाता हूँ, पहले आधा घंटा कलेश देख करके आता हूँ। लोगों के बीच में फाइटिंग हो रही थी, हस्बैंड वाइफ के बीच में झगड़ा हो रहा होता है भाई, डाइवोर्स का केसेस हो रहे होते, बीच में जाकर के अपन फुल वकील बनते, हाँ अच्छा ऐसा, हाँ अच्छा ऐसा। तो इस वजह से मैं बिग बॉस देखता हूँ। बस मुझे सिर्फ इतना जानना है कि ये कौन लोग हैं जो rajat dalal को सही ठहरा रहे हैं, ये कौन लोग हैं जो अविनाश को गलत ठहरा रहे हैं, अविनाश को बोल रहे हैं जोकर है। भाई अविनाश ने क्या गलत कह दिया? एक बंदा जो अपना प्रोफेशन माइंड कोच का बताता है, वो बंदा अपनी बीवी का दिमागी हालत आज तक सही नहीं कर पाया है। वो कह रहा है टीवी पे कि 35 साल उसने गुजारे अपनी बीवी के साथ में, 35 या 25, 25 साल या 30 साल निकाले उस बंदे ने, आज तक उसने अपनी बीवी का दिमाग ठीक नहीं किया। बीवी भी बताती है कि वो माइंड कोच है। और इसी चीज के ऊपर में, इसी चीज के ऊपर में जब इस बंदे ने कह दिया कि भाई इससे जो लोगों ने माइंड कोच लिया ना वो अपना इलाज करवा लो, अपना ट्रीटमेंट फिर से करवा लेना, क्योंकि ये जो औरत कर रही है सारा मतलब क्या हरकत कर रही है, she is literally jealous. और उसके मुंह से बहुत कुछ निकलने वाला था लेकिन वो फिर भी सेंसर कर रही है। वो बोल रही है बेबी को नैपे चाहिए, बेबी को दूध नहीं दिया, ये सारी चीजें बोल रही, फिर बीच में बोल रही है कौन सा फॉर्मूला लेता है, ये फॉर्मूला लाया क्या घर से। ये बंदी लिटरली 3 दिन लगातार पूरा का पूरा एपिसोड घसीटा है सारा के ऊपर में बिग बॉस ने, लेकिन एक बार के लिए भी बिग बॉस ने किसी को भी कन्फेशन रूम में नहीं बुलाया। क्यों? वो कलेश मजे दे रहा था, वो कलेश टीआरपी बटोर रहा था, वो कलेश लोगों को और भी ज्यादा एंटरटेनमेंट प्रोवाइड कर रहा था। देखो यार, जो भी लोग अभी बैठ करके सोच रहे हैं ना you are the saddest, हो सकता है, पर 90% लोग यही है यार। आप मुझे बताओ, आपके बाजू में जब कलेश होता है आप क्या करते हो? दरवाजा खिड़की बंद करके अपना काम करना शुरू कर देते हो या बाहर निकल कर आप भी कान लगा के सुनते हो साला हुआ किस बात पे कलेश, जरा मुझे भी तो पता चले। तो स्टॉप जजिंग मी और मेरे जैसे लोगों को। और कहावत है, गलत गलत होता है, सही सही होता है, और सही का साथ भी जो है एक ना एक दिन लोग देते हैं। अविनाश के साथ में भी वही हुआ, जिस तरह से वो टूटी, जिस तरह से बरसी, जिस तरह से वो नोची खसोटी सब की, उस चीज के ऊपर में पूरे घर ने जो है अविनाश का साथ दिया है। That is shocking for me कि कैसे जिस बंदे से पूरा का पूरा घर एकदम उल्टा रहता है, बात ही नहीं करना चाहता, उसको हर तरह से डिग्रेड करना चाहता है, सबने उसका साथ दिया। Shrutika, she just jumped into that fight और बोलने लगी भाई कि मत करो मत करो मत करो। हाँ, एक टाइम के लिए मुझे भी लगा कि वो इंस्टिगेट कर रही है और खास करके उंगली कर रही है ऐसा बोल बोल करके। जब कहते हैं ना कि यार मारना मत मारना मत, हाथ चला देते हैं हम लोग, गाली नहीं यार, तू गाली दिया ना फिर देख ले, फिर और गाली दे देते। तो ये सारी चीज वो कर रही थी। हाँ, वो फील हुआ, लेकिन उसका इंटेंशन इतना था कि वो ना करें क्योंकि ऑलरेडी वो फिजिकल हो चुकी थी। अब इस चीज में जो लोग कहते हैं कि अरे ये लोग ऋतिक रोशन को कैसे गलत बोल सकते हैं, कहाँ की बात चल रही है, तुम कहां पे लगा रहे हो? मतलब मैं सोच रहा था कि सबसे वेल्ला मैं हूं जो बिग बॉस का एपिसोड बैठ करके देखता हूं, लेकिन मुझसे भी ज्यादा वेल्ला वो बंदा है जो इस बात को कहां से कहां घसीट करके लेकर के जा रहा है। rajat dalal, rajat dalal पे कुछ नहीं होता तो बस लेकर के आता है, कॉन्ट्रैक्ट हटवा दो फिर मैं बताता हूं क्या कर सकता हूं। मुझे अच्छा लगा जब रवि किशन ने उसको कहा था कि बेटा बिना हाथ चलाए अगर तुम लड़ लो ना, उसमें कोई बात होगी। उसको कहते हैं कि हाँ बंदे में दम है, हाथ तो यार कोई भी चला लेगा। My God, मुझे अभी भी सीखने में ना बहुत टाइम है क्योंकि मैं rajat dalal जैसे हो जाता हूँ, अगर किसी के साथ हो गया तो भाई वो है भाड़ में गया, साले को देख लूंगा मैं। ये हम लोगों की नॉर्मल बातें होती है, जब किसी से झगड़ा हो जाता है, गाली गलौज हो जाते हैं, एक दो थप्पड़ लगा देते हैं, लेकिन हम लोग किसी को ये नहीं करते कि साले को देख अभी नंगा करके घुमाएंगे, साले पे मुंह देंगे, गोबर खिलाएंगे, उसके ऐसे बोलेंगे टॉयलेट साफ कर, चाट जमीन। ये सारी चीजें करने के बाद ये बंदा अपना इमेज वॉश करने के लिए आता है कहाँ पे, बिग बॉस में। और बिग बॉस क्या पेल रहा होता है, और और इस पेलने पे भी पता नहीं rajat dalal के फैंस या फिर पता नहीं उसकी पीआर टीम ये चीज रेडिट में, एक्स में मतलब ट्रेंड करवा रही है कि देखो बिग बॉस को भी ये पेल रहा है। अरे बिग बॉस ने सीधा कह दिया यार तुम कितनी बार यूटर्न मार चुके हो, और ये बंदा खुद ही आकर के बोलता है उस वक्त गर्मा गर्मी में थोड़ा हो गया था बिग बॉस सॉरी। आहे का rajat dalal भाई। और मतलब तुम क्या हर सलमान खान को बोल दे बैंड की, सलमान खान को बोल दे, मैं बाहर निकलूंगा फिर बता दूंगा तेरे को, बोल बोल के बता। जुबैर खान मुझे आज भी याद है भाई, सड़क पे बैठ के रोता है वो बंदा। तो rajat dalal को सपोर्ट करने वाले लोग भाई पता नहीं कौन सी दुनिया से आते हैं। विवियन सेना के साथ में जो भी चीज हो रहा है वो चीज ठीक है, वो वैसा भी कुछ खास चीज नहीं है, वो अपना ही अलग ही बबल में घूम रहा होता है। हाँ ठीक है, फोड़ो यार उसका बबल ठीक है, लेकिन मुझे एक चीज नहीं समझ में आया, वो गया और सबका सिगरेट उठा करके डाल दिया, बोलता है मुझे बदबू आ रही थी मैंने फेंक दिया। उस हिसाब से तुझे जब खाना खाना नहीं रहेगा तो तू सारा राशन उठाएगा ले जाकर के फेंक देगा स्विमिंग पूल में कि मुझे भूख नहीं है। तो कुल मिलाकर के बात इतनी सी है कि घर के अंदर में साइकोगिरी बढ़ता जा रहा है और बिग बॉस इस चीज का पूरा फायदा उठा रहे हैं और कोई भी चीज के ऊपर में वो रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। उनको पता थोड़ा और मजा आएगा, थोड़ा और सीन बनेंगे, थोड़ा और प्रोमो बनेंगे भाई।